दुनिया के ऐसे जानवर जो आपको बना देंगे करोड़ पती दोस्तों ये मामूली सी दिखने वाली छिपकली इंटरनेशनल मार्केट में एक करोड़ रुपे की बिक्ती है क्योंकि इसका इस्तमाल बहुत सारी दवाईयां बनाने में किया जाता है जोकि किट्नी और लंक्स में होने वाली खतरनाक बीमारियों से बचाती है और यही वज़ा है कि इसकी कीमत इतनी ज्यादा होती है ये कीला रातो रात किसी को भी करोड़ पती बना सकता है क्योंकि मार्केट में इसकी कीमत 70-80 लाख रुपे के बीच होती है ऐसा इसलिए क्योंकि इनके शरीर में एक खास तरह का ओयल पाया जाता है जिससे बहरे लोगों के कान का इलाज किया जाता है दोस्तों होर्शू क्रेब का ब्लेड नीले रंका होता है और इस ब्लेड में बहुती special immune cells होते हैं जिसका इस्तमाल medical research में toxic bacteria का पता लगाने के लिए किया जाता है और एक लीटर होशू क्रेब ब्लेड की कीमत करीब 12 लाख रुपे होती है वैसे क्या आपने कभी इस प्रजाती के केकड़े को कहीं देखा है कमेंट करके ज़रूर बताना अपनी लंबी चोच की मदद से ये पक्षी किसी भी जानवर पर हमला कर देता है पेलिकन नाम से जाने जाने वाले इस पक्षी को पक्षियों की दुनिया का मगरमच भी कहा जाता है क्योंकि ये पक्षी मगरमच की तरह ही कुछ भी खा लेते है दरसल पेलिकन के गले और निचली चोंच के बीच एक थैली बनी होती है जब भी पेलिकन किसी जीव का शिकार करता है तो वो अपने गले की थैली में उसको रख लेता है और बाद में उसे खा जाता है दोस्तों पेलिकन को लगता है कि उसकी बड़ी चोंच के कारण वो कुछ भी खा सकता है लेकिन असल में उसके गले की थेली काफी नाजुक होती है जो कि कई बार शिकार करते वक्त नीचे से फट जाती है पेलिकन मचलियों का शिकार तो आसानी से कर लेता है लेकिन ये कच्छोय का शिकार करने के चकर में अपनी चोंच तोड़वा लेता है दरसल जैसा कि हम सब जानते हैं कि कच्छोय का शेल काफी मजबूत होता है जिसका शिकार करते समय पेलिकन की निचली थेली में छेद हो जाता है और पेलिकन की थेली में छेद होने का मतलब है कि कुछी समय में उसकी मौत हो जाएगी असल मैं इस थेली का इस्तमाल पेलिकन खाना स्टोर करने के लिए नहीं करते बलकि पेलिकन जो भी खाते हैं वो उनकी थेली से होते हुए उनके पेट तक जाता है लेकिन अगर थेली में छेद हो जाएगा तो पेलिगन का सारा खाना बाहर गिर जाएगा इसके बस एक वार से ही किसी इंसान की उंगली भी उसके हाथ से अलग हो सकती है अलिगेटर स्नैपिंग टर्टल नाम का ये कच्छवा अपने 1000 PSI के बाइट 4 से किसी भी चीज़ को अपने मुँ में दबा कर चकना चूर कर सकता है और इसी वज़े से इसे दुनिया का सबसे ख़दरना कच्छवा माना जाता है जो घास और मास दोनों खाता है ये ज्यादा तर अमेरिका और नॉर्थ फ्लॉरिडा के जंगलों और तालाबों में पाया जाता है ये मचली अपने शरीर से 600 बोल्ट तक के करेंट को जनरेट कर सकती है ये अपने इस करेंट की मदद से एक मगरमच तक को मार सकती है असल में ये इस करेंट का इस्तमाल अपने बचाव के लिए करती है जब भी कोई शिकारी इसका शिकार करने की कोशिश करता है तो ये अपने शरीर से करेंट छोड़ती है जिससे उस शिकारी जीव की मौके पर ही मौत हो जाती है नमब थ्री स्लो लॉरिस ये एक ऐसा जानवर है जिसे देखते ही आपको उससे प्यार हो जाएगा क्योंकि इनकी बड़ी बड़ी आँखे और मासूम सी मुस्कुराहट लोगों को इनकी और आकरशित करती है इन्हें यूं तो खतरनाक नहीं माना जाता लेकिन अगर ये एक बार किसी को काट लें तो उस व्यक्ति को शायद ही कोई बचा पाए क्योंकि इस छोटे से जानवर में इतना ज्यादा जहर होता है कि किसी अच्छे खासे व्यक्ति की मौत आसानी से हो सकती है मधुमख्यों का छत्ता बिलकुल किसी राजा के महल की तरह होता है लेकिन इसमें कोई राजा नहीं होता दरसल मधुमख्य के छत्ते में तीन प्रकार की मधुमख्या होती है पहली है कुईन बी याने रानी मधुमख्य जिसका काम ज्यादा से ज्यादा अंडे देना होता है और ये दिन में 3000 से भी ज्यादा अंडे देती है दूसरी होती है ड्रोन भी जो की मेल मधुमक्खी होती है और इनका काम सिर्फ रानी मधुमक्खी के साथ मेटिंग करने का होता है नमबर तीन पर आती है सबसे important याने वरकर मधुमखी ये female मधुमखी होती है जो की शहद बनाती है वरकर मधुमखी शहद बनाने के लिए सबसे पहले फूलों से nectar एकटा करती है फिर ये इस nectar को दूसरी वरकर मधुमखी के मुँ में डाल देती है और जब नैक्तर मधुमक्की की लार में एच्छे से मिक्स हो जाता है तो वो इसे सेल में डाल देती है जिसके बाद कुछ समय बाद शेहत बन कर तयार हो जाता है